पाठ पंद्रह, बीकानेर की झलक, पाठ प्रवेश। यह पत्र नमिता नाम की लड़की ने अपनी प्रिय सखी तान्या को बीकानेर से लिखा है। तान्या अपने परिवार के साथ बीकानेर घूमने आई हुई है। इस पत्र में उसने बीकानेर के बारे में विस्तार पूर्वक बताया है। पाठ उद्देश्य, पत्र लेखन को प्रोत्साहित करना, पर्यटन स्थलों पर जाने के लिए प्रेरित करना, ऐतिहासिक स्थलों की जानकारी देना, ज्ञानवर्धन करने की प्रेरणा देना। बीकानेर, बारह दस दो हज़ार। प्रिय तान्या, मधुर स्नेह। यह पत्र मैं बीकानेर से लिख रही हूँ। मैं यहाँ परिवार सहित घूमने आई हूँ। यहाँ हमने अनेक दर्शनीय स्थल देखे। मैं तुम्हें भी बीकानेर के बारे में विस्तार से बताना चाहती हूँ। जोधपुर के महाराजा राव जोधा के चौदह पुत्र थे। उनके छठे पुत्र का नाम बीकाजी था। बीकाजी ने ही सन 1488 में बीकानेर की स्थापना की थी। बीकानेर पहले एक उजाड़ क्षेत्र था। चारों ओर जंगल होने के कारण इसका नाम जांगल पड़ गया था। बीकानेर के बारे में एक किंवदंती प्रसिद्ध है। नेरा नाम का एक व्यक्ति इस क्षेत्र का मालिक था। जब बीकाजी ने इसे नया राज्य बनाने का फैसला किया तो इसका नाम बीकानेर पड़ गया। बीकानेर एक रेतीला क्षेत्र है। समुद्र तल से इसकी ऊंचाई सात सौ चौरानवे फुट है। यहाँ दिन का मौसम गर्म रहता है तथा रात के समय ठंड बढ़ जाती है। यह एक पर्यटन स्थल है। दूर दूर से लोग यहाँ घूमने आते हैं। गर्म क्षेत्र होने के कारण अक्टूबर से मार्च तक का समय यहाँ घूमने के लिए सबसे उपयुक्त है। बीकानेर में अनेक प्रसिद्ध किले हैं। जूनागढ़ फोर्ट यहाँ के प्रमुख पर्यटन स्थलों में से एक है। इस किले का निर्माण राजा राय सिंह ने सन 1588 से सन पंद्रह के मध्य करवाया था। राजा राय सिंह मुगल बादशाह अकबर की सेना में सेनापति थे। इस किले के मुख्य द्वार को सूरज पोल कहा जाता है। किले में कुल सैंतीस महल हैं। इस किले को अजय दुर्ग भी कहा जाता है, क्योंकि इसे कभी कोई जीत नहीं सका। बीकानेर से 30 किलोमीटर की दूरी पर स्थित गजनेर पैलेस को भी लोग दूर दूर से देखने आते हैं। इसका निर्माण राजा गंगा सिंह ने करवाया था। यह गांव कोलायत में कपिल सरोवर के पास स्थित है। कपिल सरोवर को पवित्र माना जाता है तथा यहाँ कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर बहुत बड़े मेले का आयोजन किया जाता है। बीकानेर का एक अन्य दर्शनीय स्थल है लक्ष्मी विलास पैलेस। इसका निर्माण सन अठारह से 1902 ईस्वी के मध्य हुआ था। इसे ब्रिटिश आर्किटेक्ट ने भारतीय तथा अरबी शैली में लाल बलुआ पत्थर से बनाया था। इन दिनों यह एक होटल बन गया है। सन 1902 से सन 1926 के मध्य महाराजा गंगा सिंह ने लालगढ़ पैलेस का निर्माण करवाया था। इस महल का निर्माण उन्होंने अपने पिता लाल सिंह की याद में करवाया था। यह महल राजपूत, मुगल तथा यूरोपियन शैली में बनाया गया है। बीकाजी ने बीकानेर में अनेक मंदिरों का भी निर्माण करवाया था। इनके द्वारा बनवाए गए मंदिरों में मूल नायक जी तथा लक्ष्मी नारायण मंदिर प्रमुख हैं। यहाँ शिववाड़ी मंदिर में काले पत्थर से निर्मित शिव की मूर्ति है। इस मूर्ति के चार मुख हैं। बीकानेर का भांडासर जैन मंदिर दूर दूर तक प्रसिद्ध है। यहाँ कुल 27 जैन मंदिर हैं। देशनोक कस्बे में चूहों के लिए प्रसिद्ध करणी माता मंदिर स्थित है। यह स्थान बीकानेर से 30 किलोमीटर दूर है। जोधपुर और बीकानेर राज परिवार की कुल देवी करणी माता को दुर्गा का अवतार माना जाता है। करणी माता मंदिर विश्व प्रसिद्ध है। यहाँ करणी माता को जो प्रसाद चढ़ाया जाता है, उसे पहले चूहे खाते हैं। इन चूहों को करणी माता का सेवक माना जाता है। नवरात्रों के अवसर पर यहाँ बहुत बड़े मेले का आयोजन किया जाता है, जिसमें दूर दूर से लोग आकर शामिल होते हैं। मैं इस पत्र के साथ बीकानेर की कुछ तस्वीरें भी भेज रही हूँ। तुम्हारी सखी नमिता।